पंद्रा जन्वरी से चार मार्श तक चलने वाले प्रयागराज कुम्ह मेला में धार्मिक भावना और आस्था के साथ साथ कई भव मानक बने या कुम्ह मेला अनेक विश्व रिकॉर्ड बनाने के लिए भी जाना जाएगा कुम्ह में विसाल जन्मानस ने गंगा में सनानकर सात्विक्ता और पूर्ण लाब प्राप्त किया नागाओं को देखने वालों की भारी भीड रही तो अखाडो वाले सेक्टर में हमेशा चहल पहल दिखी इससे यह तो पता चलता है कि धर्म की इस बनावट और बनावट के लोग अभी भी अनभिग्य हैं इस बार कुम्ह में सामाजिक रूडियां तूटी और एक दलित महा मंडलेसवर बना और उन्होंने अपनी जात या समाज के लोगों को नई परंपराओं से जोड़ा किनर अखाडे को जूना ने अपना अंग बना कर साही सनान में साथ रखा साथ ही सैव और वैशनों अखाडे में बंधुत्वा के कई उधारन दिखे प्रियाग कुम्ह मेले में 10,000 सचता कर्मियों ने जाडू लगा कर गिनीज बुक आफ वर्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज कराया कुम्ह के दोरान प्रियाग राज विस्व का एक मात्र ऐस सहर बना जहां 503 बसों की परेड एक साथ कराई गई इसे गिनीज वर्ड रिकॉर्ड में सामिल भी किया गया इस साल के कुम्ह में अध्यात्मिक्ता के रंग में पूरा प्रियागराज रंगा हुआ था लेकिन इस धार्मिक अध्यात्मिक्ता में सच्छता और विकास का भी मिशाल है आएने नियोश टीवी के लिए प्रधान संपादक उध्यादव की रिपोर्ट जय रिविलby के सब्सक्राब वाला हुआत्मिक्ता और सैनल्यवे जयान व्तार शायुता और सनल्य खी वहत्मिक्ता सक्जा की प्रूपें I'm very impressed, inspired by all the people who have come here for spiritual purposes and I feel a sense of welcome, nobody asking anything of me, only giving me information, tea, offering food, a very welcoming hospitality and generosity. The welcoming of the people, and I think that I'm just, the cleanliness of the city and how easy it is to be here as a foreign tourist was just astounding, just amazing. It's far above and beyond what I was anticipating. Well, I came here for Koum, as my cousins told me about Koum. So I come to experience it, and it was a very nice experience for me. It was a very good experience. I will say to everybody that we should come and try it. It's a very, very beautiful experience. I'm very glad, so I announce everybody to go, come and join us for the Koum Mela. It will be a great experience for you. देश और दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए INA News.